स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में क्लास बारह के भौतिक विज्ञान में आज हम लोग पढ़ेंगे अर्ध आयु क्या होता है। अर्ध आयु का सूत्र का निगमन जो है आज के इस वीडियो में बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी से अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा। तो अर्ध आयु का अर्थ होता है, अर्ध मना होता है आधा और आयु मना होता है वर्ष, मतलब आधा वर्ष की बात यहाँ पे कहा गया है। तो किसी रेडियोएक्टिव पदार्थ के आधी मात्रा विघटित होने में जितना समय लगता है उसे अर्ध आयु कहते हैं। तो यहाँ परिभाषा लिख लेंगे, किसी किसी रेडियोएक्टिव किसी रेडियो एक्टिव रेडियो एक्टिव पदार्थ की रेडियोएक्टिव पदार्थ की आधी मात्रा आधी मात्रा आधी मात्रा आधी मात्रा को विघटित होने में विघटित होने में विघटित होने में जितना समय लगता है, जितना समय लगता है, समय लगता है लगता है उसे अर्ध आयु कहते हैं, अर्ध आयु कहते हैं कहते हैं। इसे इसे टी हाफ इसे टी हाफ से प्रदर्शित करते हैं। तो लिख लेंगे टी एक बटा दो, टी हाफ से प्रदर्शित करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। कितना आसान परिभाषा है। किसी रेडियोएक्टिव पदार्थ की आधी मात्रा विघटित होने में जितना समय लगता है उसे अर्ध आयु कहते हैं। इसे टी हाफ से प्रदर्शित करते हैं और इसका मात्रक इसका मात्रक मात्रक सेकंड होता है। इसका मात्रक क्या होता है? सेकंड सेकंड होता है। इसका मात्रक सेकंड होता है।
टी हाफ़ का सूत्र होता है टी एक बटा दो बराबर सूत्र होता है ज़ीरो दशमलव छः नौ तीन। टी हाफ़ का सूत्र क्या है? छः ज़ीरो दशमलव छः नौ तीन बटा जो है लेमडा होता है। ये किसका सूत्र है? तो अर्ध आयु का यह सूत्र है टी हाफ़ बराबर ज़ीरो दशमलव छः नौ तीन बटा लेमडा। अब यहाँ पर लिखेंगे जहाँ लेमडा का क्या नाम है, तो जहाँ लेमडा बराबर लिख लेंगे छः नियतांक। लेमडा क्या नाम है? क्षय नियतांक, क्षय नियतांक। ये किनका सूत्र है? तो लिखेंगे यह ले अर्ध आयु का सूत्र हो गया ज़ीरो दशमलव छः नौ तीन बटा लेमडा, और जो लेमडा जो है छः नियतांक है। तो यह परिभाषा जो है आपसे विद्यार्थी अच्छे से समझ लिए होंगे। तो अगला हम लोग पढ़ेंगे औसत आयु क्या होता है या माध्य जीवन काल क्या होता है। यहाँ लिखेंगे औसत आयु, औसत औसत आयु या माध्य जीवन काल, माध्य जीवन काल। बहुत आसान परिभाषा है, बहुत थोड़ा सा आपको क्या करना है, ध्यान देना है। परिभाषा खुद जो है आपसे विद्यार्थी बना लेंगे। तो औसत आयु क्या है और औसत आयु का दूसरा नाम क्या है, माध्य जीवन काल। अब माध्य जीवन काल क्या होते हैं, तो यहाँ पे इसकी परिभाषा जो है बहुत ही आसान है। छह नियतांक, जो ऊपर देखें छह नियतांक के व्युत्क्रम को औसत आयु कहते हैं। कितना आसान परिभाषा है, तो यहाँ लिख लेंगे छह, छह नियतांक, नियतांक के व्युत्क्रम को, छह नियतांक के व्युत्क्रम को, व्युत्क्रम को, को औसत आयु कहते हैं, औसत आयु कहते हैं, आयु कहते हैं। कितना आसान परिभाषा है। छह नियतांक के व्युत्क्रम को औसत आयु कहते हैं। इसे, इसे टाउ से, मतलब किससे प्रदर्शित करते हैं, टाउ से प्रदर्शित करते हैं, टाउ से प्रदर्शित करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, टाउ से प्रदर्शित करते हैं। और इसका मात्रक जो होता है सेकंड होता है। इसका मात्रक मात्रक सेकंड होता है। इसका मात्रक क्या होता है? सेकंड, सेकंड होता है। बहुत आसान परिभाषा है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। छह नियतांक के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं? औसत आयु कहते हैं, इसे टाउ से प्रदर्शित करते हैं। अगला लाइन लिखेंगे, औसत आयु का सूत्र क्या होता है। अब इसी से परिभाषा बनाया गया, इसी सूत्र से जो है इसकी परिभाषा बना है। औसत आयु बराबर एक बटा छह नियतांक, इसी सूत्र के सहायता से इसका परिभाषा को बनाया गया। तो क्या है? औसत आयु बराबर छह नियतांक। औसत आयु को किससे दिखाते हैं? टाउ से। टाउ बराबर एक बटा छह नियतांक को किससे दिखाएंगे? लेमडा से। तो टाउ बराबर क्या सूत्र आ गया? टाउ बराबर एक बटा लेमडा। इसका दूसरा भी परिभाषा बना सकते हैं। यह सबसे आसान परिभाषा यह पहला था। छह नियतांक के व्युत्क्रम को औसत आयु कहते हैं, इसे टाउ से प्रदर्शित करते हैं। अगर इसका दूसरा परिभाषा बनाते हैं तो किसी रेडियोएक्टिव पदार्थ की पूरी मात्रा विघटित होने में जितना समय लगता है उसे औसत आयु कहते हैं। तो इसका दूसरा परिभाषा यहाँ लिख लेंगे या, और या करके इसका दूसरा परिभाषा लिखेंगे किसी, किसी रेडियोएक्टिव, किसी रेडियो एक्टिव, रेडियो एक्टिव, रेडियोएक्टिव पदार्थ की, रेडियोएक्टिव पदार्थ की, पदार्थ की पूरी मात्रा, पूरी मात्रा विघटित होने में, मात्रा विघटित होने में, विघटित होने में, होने में जितना समय लगता है, जितना समय लगता है, जितना समय लगता है, लगता है, उसे, उसे औसत आयु कहते हैं, उसे औसत आयु कहते हैं, कहते हैं। कितना आसान है। किसी रेडियोएक्टिव पदार्थ की पूरी मात्रा विघटित होने में जितना समय लगता है उसे औसत आयु कहा जाता है। तो उम्मीद करते हैं अर्ध आयु, औसत आयु आप सभी विद्यार्थियों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, जरूर नोट कर लीजिए। अगला जो हेडिंग लिखेंगे, रेडियोएक्टिव क्षय। रेडियो एक्टिव क्षय क्या होते हैं? रेडियो एक्टिव क्षय की परिभाषा क्या है?
बहुत आसान परिभाषा इसका है, बस थोड़ा सा आपको क्या करना है, ध्यान देना है। तो किसी रेडियोएक्टिव पदार्थ के अल्फा बीटा गामा किरण का जब उत्सर्जन होता है तो नए तत्व जो है प्राप्त होता है। इस घटना को रेडियोएक्टिव क्षय कहते हैं। तो यहाँ परिभाषा लिख लेंगे, किसी किसी रेडियो एक्टिव किसी रेडियो एक्टिव रेडियो एक्टिव रेडियोएक्टिव पदार्थ पदार्थ से रेडियोएक्टिव पदार्थ से अल्फा बीटा तथा गामा, अल्फा बीटा तथा गामा किरण का उत्सर्जन होता है। अल्फा बीटा गामा किरण का उत्सर्जन होता है, उत्सर्जन होता है, उत्सर्जन होता है, होता है तो नए तत्व का, तो नए तत्व प्राप्त होता है, नए तत्व प्राप्त होता है, तत्व प्राप्त होता है, होता है। इस घटना को, इस घटना को, घटना को रेडियो एक्टिव, इस घटना को रेडियो एक्टिव, रेडियो एक्टिव क्षय कहते हैं, क्षय कहते हैं। कितना आसान है, बहुत ही आसान परिभाषा है। किसी रेडियोएक्टिव पदार्थ से जब अल्फा बीटा गामा किरण का क्या होता है, उत्सर्जन होता है, तो नए तत्व प्राप्त होता है। इस घटना को रेडियोएक्टिव क्षय कहते हैं। तो इस परिभाषा को जो है आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट जरूर कर लीजिए। तो उम्मीद करते हैं यह जो है तीन हेडिंग आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।